पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, bharat live देख रहे हैं आप। शिक्षकों की ट्रांसफर और पोस्टिंग के लिए शिक्षा विभाग अब सख्त होता दिख रहा है। शिक्षा विभाग जो है कड़े कदम उठाते दिख रहा है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग जो है, के के पाठक जब शिक्षा विभाग में थे तभी से शिक्षा विभाग सुर्खियों में बना रहता था, लेकिन के के पाठक के जाने के बाद भी शिक्षा विभाग अब कोई लापरवाही नहीं बरतना चाह रहा है। आपको हमने पहले भी बताया था कि शिक्षा विभाग में किस तरीके से प्लानिंग की जा रही है। जो शिक्षक हैं, जो नियोजित शिक्षक हैं, उनकी ट्रांसफर के लिए, उनकी पोस्टिंग के लिए अब दिक्कत आ रही है, तो इस कारण से शिक्षा विभाग अब प्लानिंग कर रहा है। तो आज जो है वो शिक्षा विभाग एक उच्च स्तरीय कमेटी की बैठक करने जा रहा है। आपको ये खबर अब डिटेल में बताते हैं। bihar में शिक्षकों की ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर शिक्षा विभाग ने काम शुरू कर दिया है। विभाग द्वारा इसके लिए गठित कमेटी की पहली बैठक आज होने वाली है। वहीं बैठक की अध्यक्षता शिक्षा सचिव बैजनाथ यादव करेंगे। कमेटी की सिफारिश पर शिक्षकों के ट्रांसफर और सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों की पोस्टिंग पर विभाग आज फैसला लेगा। दरअसल शिक्षकों के ट्रांसफर और पोस्टिंग के लिए शिक्षा विभाग ने इसी महीने 2 जुलाई को कमेटी का गठन किया था। शिक्षा विभाग के सचिव बैद्यनाथ प्रसाद की अध्यक्षता में गठित कमेटी को 15 दिनों में अपनी रिपोर्ट सौंपने का निर्देश सरकार की तरफ से दिया गया है। यह कमेटी शिक्षकों के ट्रांसफर पोस्टिंग के अलावा अनुकंपा पर नियुक्ति, छुट्टी तालिका और bihar शिक्षा सेवा कैडर को फिर से गठित करने से संबंधित रिपोर्ट भी सौंपी जाएगी। वहीं आपको बता दें कि कमेटी द्वारा रिपोर्ट सौंपने के बाद शिक्षा मंत्री और विभागीय सचिव एस सिद्धार्थ रिपोर्ट की समीक्षा करेंगे। इसके बाद इस पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। शिक्षकों को शिक्षा विभाग के फैसले का बेसब्री से इंतजार है। महिला शिक्षक और जो उम्र दराज शिक्षक है उनको भी अपनी ट्रांसफर पोस्टिंग दूसरे जिलों में नहीं करने का अनुरोध किया गया था। इन सभी मुद्दे को शिक्षा विभाग जो है वो ध्यान में रखकर अब शिक्षकों की ट्रांसफर और पोस्टिंग का फैसला जारी करेगा। आपको बता दें कि आज शिक्षा विभाग जो है बैठक करने जा रहा है और बैठक में आज पहली बैठक और इस बैठक के बाद 15 दिनों अब जो रिपोर्ट जारी की जाएगी उस रिपोर्ट को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव एस सिद्धार्थ उसकी समीक्षा करेंगे और साथ साथ निर्देश भी देंगे। अब क्या कुछ होगा शिक्षा विभाग में, कहां शिक्षकों की पोस्टिंग होगी और क्या शिक्षक उस निर्देश को मानते हैं या नहीं मानते हैं और एस सिद्धार्थ क्या कुछ एक्शन लेते हैं, ये सारी तमाम खबरें हम लगातार आप तक पहुंचाएंगे। ऐसी खबरों के लिए बने रहिए bharat live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली 9386816700। धन्यवाद।